Hello friends, how are you? I hope you had a profitable day. तो आइए दोस्तों डिस्कस करते हैं कल जो मैंने आपको ट्रेड्स दी थी उन्होंने आज कैसे परफॉर्म किया। कल जो मैंने आपको पहली ट्रेड दी थी वो थी सैनोफी। इसका बाय मैंने आपको दिया था 7623 पे। इसने आज लिटरली आउट परफॉर्म किया है। इसका आज का हाई है 7723 और ऐसे अपना take profit भी अचीव कर लिया। दूसरी ट्रेड मैंने आपको दी थी एफले, इसका बाय मैंने आपको दिया था 1072 पे। इसने भी आज बहुत अच्छा परफॉर्म किया। इसका आज का हाई है 1094। थर्ड ट्रेड मैंने आपको दी थी KSCL, इसका आज बाइंग प्राइस आया ही नहीं तो इसके अंदर हम एंट्री कर नहीं पाए। तो आइए दोस्तों देखते हैं कल के लिए कौन से stocks हैं जहां हम ट्रेड कर सकते हैं। फ्रेंड्स, ये मैरिको का वन आवर चार्ट है जिसमें इसकी सपोर्ट है 497 और उसकी रेजिस्टेंस है 513। तो इसमें आप देख सकते हैं एक अच्छी खासी करेक्शन आ चुकी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं प्राइस ने एक डबल बॉटम बनाया, एक बॉटम ये है, दूसरा बॉटम ये है, एक रिवर्सल का साइन है। उसके बाद आप देख सकते हैं ऊपर की तरफ प्राइस ने ब्रेकआउट दिया। ब्रेकआउट के बाद प्राइस ने यहाँ पे वापस आके रीटेस्ट भी कर लिया है और प्राइस अभी इसी जोन में कंसोलिडेट कर रहा है। क्लोजिंग के टाइम पे हम देख सकते हैं वॉल्यूम भी आ गई है, सारे पॉजिटिव साइन है। तो उसको हम तब बाय करेंगे जब प्राइस इस कंसोलिडेशन से ऊपर आ जाएगा। इसके अंदर जो हमारा बाइंग प्राइस होगा वो होगा 502 अराउंड यहाँ पर। इसमें जो हमारा take profit होगा होगा 512 अराउंड यहाँ पर। इसमें जो स्टॉप लॉस होगा होगा सपोर्ट के नीचे, इन स्विंग लोस के नीचे, जो होगा 488। तो फ्रेंड्स एक बहुत ही अच्छी ट्रेड आई, देखते हैं कल के लिए हमारी नेक्स्ट ट्रेड कौन सी है। फ्रेंड्स ये बाटा का वन आवर चार्ट है। कल इसके अंदर जो हम ट्रेड करेंगे वो एक ब्रेकआउट ट्रेड है। तो इसकी जो फर्स्ट रेजिस्टेंस है वो 1845, उसके बाद जो रेजिस्टेंस है वो 1889। जिसमें भी आप देख सकते हैं कि अच्छी खासी करेक्शन आ चुकी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये एक लो है, ये हायर लो है, ये लो उससे भी ऊपर है, इवन हायर लो, लोज अप प्रोसेसिंग अपवर्ड्स, ये एक बुलिशनेस का साइन है। तो इसको हम तब बाय करेंगे जब ऊपर की तरफ एक ब्रेकआउट आ जाए। जो रिस्की ट्रेडर्स हैं डायरेक्टली बाय कर सकते हैं ब्रेकआउट पे, जो कंजर्वेटिव ट्रेडर्स हैं ब्रेकआउट का रीटेस्ट की वेट करें। रीटेस्ट आपको 1845 का चाहिए होगा और रीटेस्ट आप 5 मिनट चार्ट में भी देख सकते हैं। उसके बाद जब प्राइस ऊपर जाना शुरू होगा तब आप इसको बाय कर सकते हैं। इसके अंदर जो बाइंग प्राइस होगा होगा 1852 अराउंड यहाँ पर। इसमें जो आपका take profit होगा होगा 1886 अराउंड यहाँ पर। इसमें जो स्टॉप लॉस होगा होगा सपोर्ट के नीचे, इन स्विंग लोस के नीचे, जो होगा 1811। तो फ्रेंड्स ये भी एक बहुत ही अच्छी ट्रेड आई, देखते हैं कल के लिए हमारी नेक्स्ट ट्रेड कौन सी है। फ्रेंड्स ये क्रॉम्पटन का वन आवर चार्ट है। कल इसके अंदर जो हम ट्रेड करेंगे वो एक ब्रेकआउट ट्रेड है। तो इसकी जो फर्स्ट रेजिस्टेंस है वो है 417, उसके बाद जो रेजिस्टेंस है 432। तो इसमें भी आप देख सकते हैं कि अच्छी खासी करेक्शन आ चुकी है। उसके बाद आप देख सकते हैं ये एक लो है, ये हायर लो है, लोज अप प्रोसेसिंग अपवर्ड्स, ये एक बुलिशनेस का साइन है। अभी आप देख सकते हैं प्राइस कंसोलिडेट कर रहा है जस्ट रेजिस्टेंस के नीचे। क्लोजिंग के टाइम पे वॉल्यूम भी आ गई और प्राइस अभी 20 EMA के ऊपर भी है, जो ग्रीन कलर की लाइन है, सारे पॉजिटिव साइन है। तो उसको हम तब बाय करेंगे जब ऊपर की तरफ एक ब्रेकआउट आ जाए। ब्रेकआउट का हमें रीटेस्ट होगा 417 का, रीटेस्ट आप 5 मिनट चार्ट में भी देख सकते हैं। उसके बाद जब प्राइस ऊपर जाना शुरू होगा तब आप इसको बाय कर सकते हैं। इसके अंदर जो आपका बाइंग प्राइस होगा होगा 419 अराउंड यहाँ पर। इसमें जो आपका take profit होगा होगा थर्टी वन अराउंड यहाँ पर। इसमें जो स्टॉप लॉस होगा होगा सपोर्ट के नीचे, इन स्विंग लोस के नीचे जो होगा 406। तो फ्रेंड्स ये भी एक बहुत ही अच्छी ट्रेड है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। और कल ड्यूरिंग द trading टाइम अगर इंट्राडे में कोई ट्रेड आती है nifty या bank nifty में तो उसको मैं डेफिनेटली अपलोड कर दूंगा अपने टेलीग्राम पे, मेरे टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को like कीजिए, subscribe कीजिए और दोस्तों बेल आइकन जरूर दबाएगा ताकि आप कोई भी ट्रेड मिस ना करें। मैं मिलता हूँ आपसे जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care friends.